Hello students, so today we are discuss about JEE Main 2022। Okay, आज अपन JEE Main 2022 के बारे में कुछ बात कर लेते हैं। यार JEE Main का रजिस्ट्रेशन प्रोसेस क्या है, कब से एग्जाम होने वाले हैं, कब इसका रजिस्ट्रेशन हम कैसे कर पाएंगे, कहाँ पे जाकर रजिस्टर करना है। बहुत सारे बच्चों को तो अभी तक ये मतलब आइडिया भी नहीं लग पा रहा था। मेरे को बहुत सारे बच्चे मैसेजेस, ईमेल्स, कमेंट बॉक्स में डाल रहे थे कि भैया जेईई के लिए क्या करें, इसका रजिस्ट्रेशन कहाँ से स्टार्ट होगा, क्या कोई दूसरा वेबसाइट है। तो यार इसका कोई वैसे दूसरा वेबसाइट नहीं है, ठीक है। ये जो है ऑलमोस्ट खत्म हो जाएगा। वैसे ये तो रहता है जैसे 2020 का भी पड़ा होगा अभी तक। ओके, तो जैसे आपको जो है गूगल वगैरह पे आप जैसे सर्च करोगे तो JEE Main जो N T A dot N I C dot in उसके ऊपर आपको अपडेटेड मिल जाएगा। जैसे अगर मैं बात करूँ तो ये पेज तो ऐसा का ऐसा ही रहेगा, जो ये पेज है इस पर कोई इम्प्लीमेंट नहीं होने वाला, क्योंकि जैसे आप जैसे 2020 का जो पेज था ना वो भी अभी तक ऐसा का ऐसा ही पड़ा है, आप देख सकते हो। ये 2020 का पेज था। ओके, तो ये जब तक ये सर्वर रहता है तब तक पता नहीं ऐसे ही रहेगा, I no idea about it. Okay, तो और जो ये पेज है, ठीक है, ये जो है ये भी ऐसा का ऐसा ही रहेगा। ओके, तो जैसे ये लोग लिंक वगैरह जारी करेंगे तो आप लोग जो है एनटीए की वेबसाइट पे विजिट करते रहें, ठीक है स्टूडेंट। ये जो नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की वेबसाइट है। और यार अब अपन बात कर लेते हैं JEE Main के बारे में। तो बच्चों जो JEE Main exam है वो एनटीए की सबसे बड़ी एग्जाम यही होती है JEE Main की, जॉइंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन। अब इसके अपन डेट की बात कर लेते हैं। यार मेरे बहुत सारे प्रेस्पेक्टिव जो है अंकल्स हैं, ठीक है, और मेरे बहुत सारे रिलेशनशिप्स हैं, जैसे लाइक मान सकते हो JEE Main एनटीए के साथ में। तो मैंने जब जो भी लोगों से कांटेक्ट किया, ठीक है, तो मेरे को जस्ट यही इन्फॉर्मेशन मिली है कि स्टूडेंट जो है आपका JEE Main का जो एग्ज़ाम है उसका application form 13 जनवरी को एटलीस्ट आ जाएगा, ठीक है। 13-14 जनवरी से ज़्यादा लेट नहीं हो सकता है। मैं ये गारंटी नहीं दे सकता, ठीक है। मैं मेरे को जो इन्फॉर्मेशन दी है लोगों ने, हो सकता है उनको उन्होंने गलत बताया हो, सही बताया हो, ठीक है। मेरे को जो बताया वो मैं आप लोगों को बता सकता हूँ, ठीक है। And I am not a god, ठीक है। मेरे को भगवान तो हूँ नहीं कि मेरे को मतलब सपना आ जाएगा रात को, ठीक है बच्चों। तो मेरे को जो इन्फॉर्मेशन मिली है जो आपको बता रहा हूँ कि 13 तारीख से ऑलमोस्ट रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा। और आप देख सकते हो कि एटलीस्ट 10-11 को मतलब नोटिफिकेशन आ जाएगा रजिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग। और यार इसमें थोड़ा सा टाइम ये भी लगता है कि गवर्नमेंट सेक्टर है और एटलीस्ट कितने घंटे काम करते हैं लोग, 6 से 7 घंटे काम करते हैं, वर्क करते हैं जो भी कंपनी है। और गवर्नमेंट का सभी को पता है क्या सीन होता है। तो ये लोग जो है वेबसाइट डिजाइनिंग करते हैं, जैसे ये पेज बनाएंगे, इसके अंदर सर्वर को कनेक्ट करेंगे जो हमारे डेटा को रखेगा, आप लोगों को सभी को पता है ये सो सारा डेटा है, चाहे वो जेई एडवांस हो, जेईई मेन हो, जितनी भी सारी Counselling होती है उनके पास सारी इन्फॉर्मेशन मतलब सर्वर में वर्क करना पड़ता है, तो लोगों को थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन हाँ आप मान सकते हो तेरह तारीख तक हो जाएगा सारा सीन। और इसकी एटलीस्ट लास्ट डेट तो है सत्ताईस से अट्ठाईस तारीख बता रहे थे वो लोग कि सत्ताईस से अट्ठाईस तारीख लास्ट डेट होगी। फरवरी में कोई एग्ज़ाम नहीं बताया जा रहा अभी तक, वो लोग यही बोल रहे हैं कि एग्ज़ाम जो है मार्च के अंदर किया जाएगा। और ड्यू टू अभी ओमिक्रॉन भी कुछ कुछ चांसेस मतलब बहुत ज़्यादा सिचुएशन अभी तो गड़बड़ा रहा है और इलेक्शंस भी आ रहे हैं, तो इसके लिए देखते हैं क्या होता है, क्योंकि इलेक्शन वाले जो चचा है ना नेताजी, वो बहुत खतरनाक लोग होते हैं यार, उनके करोड़ों रुपए बर्बाद हो जाएंगे बेचारों के, तो उन्होंने पूरा का पूरा दम लगा देंगे वो लोग, कुछ भी हो जाए। आप लोग देख सकते हो दो हज़ार ट्वेंटी के अंदर सब कितने लोग बच्चों ने कहा था कि हम तुमको वोट नहीं देंगे नेताजी, वोट नहीं देंगे, मरेगा तू, हार जाएगा। आप लोगों ने देखा होगा इंटरनेट पे कितना चला था, नौ नौ लाख बच्चे पर डे के अंदर एक एक घंटे में ट्वीट कर रहे थे कि कैंसिल करो, कैंसिल करो, जेईई मेन कैंसिल करो। फिर भी एग्जाम हुआ था कोविड के अंदर सितंबर में 2020 के अंदर। सो अब देख सकते हो यार नेताजी तुम्हारा तो हाल बच्चे वैसे बुरा ही करेंगे, लेकिन बच्चे तो क्या कर सकते हैं यार, बच्चे एलिजिबल नहीं है अभी तक। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो 18 इयर्स के नहीं हुए हैं, एनटी वाले ऑलमोस्ट बच्चे नहीं हुए हैं 18 इयर्स के, 16 17 इतने ही होते हैं, 17 प्लस, ठीक है। अब अपन बात कर लेते हैं, आपका फर्स्ट एग्जाम होगा मार्च में, सेकंड अप्रैल, मई और जून। और गॉड से यही परे करो सभी बच्चे की सारा का सारा सीन जो है वो ठीक रहे और ओमिक्रॉन जैसी सारी की सारी सिचुएशन जो है चाइना की तरफ वापस चली जाए, या चाइना क्यों बोलते हैं हम लोग, सॉरी फॉर दिस कन्वीनियंस, पूरे वर्ल्ड से ही चले जाए, ठीक है। मतलब जो भी है इंसान ही है हम सभी लोग, तो किसी को मतलब ऐसा हर्ट नहीं करना चाहिए कि ये चाइना की वजह से हो रहा है या उसकी वजह से हो रहा है, ठीक है। क्योंकि हमें भी स्पेसएक्स के साथ जाना है यार चांद पे, ठीक है। तुम्हारा दोस्त जा रहा है यार मार्स की ओर इलोन मस्क के साथ। ओके स्टूडेंट्स, और बस अब सेकंड अपन बात कर लेते हैं। आपका एक मेजरली ये भी क्वेश्चन था कि 75% का क्या क्राइटेरिया है भैया। तो यार अभी इस बार अगर अपन देखें ना तो C B S E, R B S E, other जो बोर्ड है ना उनके तो 90 प्लस मार्क्स दिए हैं क्योंकि ऑनलाइन एग्जाम हुआ था। सी बी एस ई और जिस बिहार बोर्ड के बच्चों को ऑफलाइन लिया था यार, बिहार वाले पता नहीं क्या प्रॉब्लम उनको, झारखंड वालों को उनको बहुत कम मार्क्स देते बच्चों के, कितनी पढ़ाई करने के बाद भी बहुत बहुत मिनिमम मार्क्स देते, पता नहीं कैसे टीचर पार्टी वहाँ की। आप लोग चॉकलेट खिलाया करो उनको, अगर जो भी बच्चे बिहार वगैरह से हैं, तो ताकि आपको अच्छे मार्क्स मिले। और अगर कोई बिहार का कोई अगर टीचर ये वीडियो देख रहा है तो प्लीज यार इनके इतने मार्क्स क्यों काटते हो आप लोग, इतने कम मार्क्स भाई, एटलीस्ट 84 मार्क्स पूरे बिहार बोर्ड के अंदर कट ऑफ जाता है पूरा टॉपर। एक बच्चा मेरे को बोलता है कि भैया मेरे एटलीस्ट कितने बताया था उसने? 86 मार्क्स बताए थे कि मैं टॉपर हूँ। मैंने कहा भाई टॉपर 86 मार्क्स, हमारे यहाँ पे 99.93% वाले टॉपर होते हैं, आप लोग 86 पे टॉपर, पता नहीं मतलब बहुत ज़्यादा मार्क्स काटते हैं यार। तो ठीक है, वो उनका सीन है, हम क्या कर सकते हैं इसमें। 75% का सीन ऐसा है कि जस्ट इस बार ना ही है, वैसे आपको 75% की रिक्वायरमेंट रहेगी, क्योंकि ऑनलाइन वगैरह एग्जाम ऑनलाइन हुआ था ऑलमोस्ट बच्चों के है, वैसे कुछ बच्चों के साथ नाइंसाफी भी हुई है। तो मेरे को जो इन्फॉर्मेशन मिली है उसके हिसाब से मैं बता रहा हूँ कि 75% का क्राइटेरिया रहेगा, यानी कि आपको 75% लाने पड़ेंगे। जो भी बच्चे ट्वेल्थ में है, जचा के पढ़ाई करो, फोड़ दो, ये एग्जाम डिसाइड करेगा कि तुम्हारी शादी कितनी सुंदर लड़की से होने वाली है। ठीक है, सुंदर लड़की के नाम पर तो मुझे पता है बिल्कुल फोड़ दोगे तुम लोग। ठीक है, और अब अपन बात कर लेते हैं एग्जाम के बारे में। तो फर्स्ट एग्जाम मार्च में होने वाला ही है, सेकंड अप्रैल में होने वाला है, देन मई, देन जून। और आपका इस बार एडमिशन प्रोसेस थोड़ा सा जल्दी ख़त्म हो जाएगा क्योंकि कोरोना अभी क्लासें वगैरह ढंग से चल रही है, भगवान करे ख़त्म हो जाए जल्दी से और आपकी क्लासें वगैरह ऑलमोस्ट स्टार्ट हो जाए अगस्त सितंबर, अगस्त से अगर हो जाती है तो अच्छी बात है, वैसे जुलाई से होनी चाहिए, लेकिन हाँ जून में तो सारा सीन खत्म हो रहा है। तो जो जुलाई अगस्त या फिर जुलाई एंड तक अगर आपकी क्लासें स्टार्ट हो जाती है तो यार बहुत अच्छी बात है। और हम तो यही प्रे करते हैं कि हमारी कम से कम क्लासें ऑनलाइन हो, सारी की सारी क्लासें हम ऑफलाइन लगाएं, क्योंकि ऑफलाइन में जो मज़ा है ना वो कहीं नहीं मिल सकता। ऑनलाइन में डिब्बे के साथ बैठा रहो बिल्कुल अच्छा नहीं लगता हमें। ठीक है, चाहे वो आईआईटी हो, आईआईएसटी हो, हमारे साथ बहुत नाइंसाफ़ी होती है, चाहे प्राइवेट कॉलेजेज हो, सभी को ऑफलाइन क्लासें लगनी चाहिए। और सभी बच्चे मास्क मास्क यूज करो यार प्लीज़। मैं ये कहाँ कहाँ से इन्फॉर्मेशन उठा के लेके आता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें जितने भी बच्चे हो, ठीक है। और सारी की सारी अपडेट मैं डालता रहूँगा, application form कैसे फिल करना है, कौन कैसे Counselling होती है, कौन सा कॉलेज कैसा है, कौन सा कॉलेज बुरा है। तो please subscribe now this channel. Okay students, ठीक है, थैंक यू सो मच। और खूब पढ़ाई करिए, अपना ख्याल रखिए, अपनी फैमिली का ख्याल रखिए। Thank you.